हिंदुस्तान नहीं झुकेगा।
हारते बहुत हैं यार ये लोग।
इस बार उनकी हार।
Akshay Kumar सर की Bell Bottom फिल्म घरों में रिलीज हुई और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पहले दो दिनों में कुछ खास कमाई नहीं की, जिसके चलते Akshay Kumar के जो हेटर्स हैं बोलते हैं कि Akshay Kumar सर की फिल्म पहले रिलीज होती है तो पहले ही दिन 20 करोड़ 25 करोड़ की कमाई करती है, लेकिन यहाँ पे Bell Bottom फिल्म ने पहले दिन 10 करोड़ की भी कमाई नहीं की। क्या Akshay Kumar के स्टारडम में इतना भी दम नहीं है कि Akshay Kumar की फिल्म Bell Bottom ने पहले दिन 10 करोड़ की भी कमाई नहीं की? तो दोस्तों आपको ये बात बता दूं कि Akshay Kumar ने Bell Bottom फिल्म को थिएटर में इसलिए रिलीज किया है कि जितने भी बॉलीवुड के थिएटर वाले जो कि पिछले डेढ़ साल से अपने थिएटर बंद करके बैठे थे और थिएटर बंद होने की वजह से उन लोगों के घर में खाने के भी लालत हो चुकी थी, उन लोगों के लिए Akshay Kumar ने अपने फिल्म का रिस्क रिस्क लिया और Bell Bottom फिल्म को बड़े पर्दे पर रिलीज किया। क्योंकि दोस्तों आप लोगों में से शा, कुछ शायद लोगों की ये भी बात नहीं पता होगा कि Bell Bottom फिल्म जब भी अनाउंसमेंट नहीं हुई थी कि Bell Bottom फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होगी, उससे पहले Bell Bottom फिल्म को अमेजन प्राइम वालों ने और Bell Bottom के प्रोड्यूसर और Akshay Kumar को ऑफर मिला था कि Bell Bottom फिल्म को डायरेक्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज कीजिए, हम आपको एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए देंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Akshay Kumar सर का ये कहना था कि मैं अपनी फिल्म सिर्फ सिनेमा घर में ही रिलीज करूँगा, क्योंकि पिछले डेढ़ साल से कोई भी फिल्म सिनेमा घर में रिलीज नहीं हो पा रही है। ऐसे में अगर मैं भी अपने फिल्म को सिनेमा घर में रिलीज नहीं करता हूँ तो जो सिनेमा घर वाले हैं उनका क्या होगा। अगर Bell Bottom फिल्म से Akshay Kumar सर को सिर्फ पैसे ही कमाना रहता तो वो इस फिल्म को डायरेक्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बेच देते और पैसा ही पैसा कमाते। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Akshay Kumar सर ने Bell Bottom फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर यानी कि 145 करोड़ की ऑफर को ठुकरा दिए, वो भी सिर्फ थिएटर वालों की वजह से और खुद के फैंस के लिए भी। और ये भी बात है कि Akshay Kumar सर की फैंस ये भी चाहते हैं कि उनकी फिल्म सिर्फ बड़े पर्दे पर ही इंजॉय करें, क्योंकि दोस्तों हम सबको पता है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कितने भी शो आ जाए और कितने भी फिल्में आए, लेकिन जो बड़े पर्दे का मज़ा है उसकी बात ही अलग है। दोस्तों यहाँ पे Bell Bottom फिल्म कितने कमाई कर रही है ये मायने नहीं रखता, यहाँ पर Akshay Kumar का कितना बड़ा दिल है ये मायने रखता है। दोस्तों Akshay Kumar सर ने Bell Bottom फिल्म को सिनेमा घर में रिलीज कर कर बॉलीवुड की तरफ से एक नई पहल व पहचान बनाई है कि भैया जब Akshay Kumar सर की इतनी बड़ी फिल्म सिनेमा घरों में ऐसे हालात में रिलीज हो जाती है तो बॉलीवुड की बाकी फिल्में क्यों नहीं। और दोस्तों आपको ये भी बात बताना चाहूँगा कि Akshay Kumar सर ने जब अपनी फिल्म रिस्क पर खेलकर सिनेमा घर में रिलीज किए हैं तब बड़े पर्दे वाले, जैसे कि इंडिया में बहुत बड़े पर्दे वाले मल्टीप्लेक्स और पीवीआर ने Akshay Kumar सर की जमकर तारीफ की। जी हाँ दोस्तों, कल पीवीआर ने अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर कर ये बताया है कि ऐसे हालातों में फिल्म को सिनेमा घर में रिलीज करने के लिए बहुत बड़ा दिल चाहिए और वो दिल सिर्फ Akshay Kumar सर के पास है। तो पीवीआर की तरफ से Akshay Kumar सर की सैल्यूट बनती है। वहीं पे दोस्तों आईमैक्स ने और आईनॉक्स ने भी Akshay Kumar सर की जमकर तारीफ की है और उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर यह कहा कि Akshay Kumar ही रियल हीरो है जो कि अपने फिल्म को बड़े पर्दे पर रिलीज कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी Akshay Kumar सर की फैंस हैं bell bottom की कम कलेक्शन देखकर दुखी हो रहे हैं। तो मैं Akshay Kumar सर की फैंस को सब सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि टेंशन मत लीजिए, क्योंकि Akshay Kumar सर ने इतना पैसा कमा लिए हैं कि bell bottom film box office पर जीरो कलेक्शन भी करती है तो Akshay Kumar सर की कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालांकि bell bottom film box office पर ऐसे भी हालातों के हिसाब से काफ़ी अच्छी कमाई कर रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें bell bottom फिल्म की अब तक के टोटल box office collection के बारे में, तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस फिल्म की नेट नेट कलेक्शन। तो bell bottom फिल्म ने अपने पहले ही दिन ऑल इन इंडिया से नेट कलेक्शन किया है चार करोड़ पचास लाख रुपए का। वहीं फिल्म का दूसरे दिन का नेट कलेक्शन था वो आया था लगभग तीन करोड़ पचास लाख रुपए। यानी कि शुरुआती दो दिनों में इस फिल्म ने ऑल इंडिया नेट कलेक्शन लगभग आठ करोड़ रुपए का कर लिया था। लेकिन दोस्तों बात करें तीसरे दिन की, तो तीसरे दिन में
तो दोस्तों तीसरे दिन है सैटरडे यानी कि हाफ हॉलीडे। तो दोस्तों यहाँ पे हाफ हॉलीडे होने की वजह से bell bottom का जो कलेक्शन है वो कहीं ना कहीं बढ़िया आने की उम्मीद है।
और इस फिल्म को तीसरे दिन यानी कि आज मॉर्निंग वाले शोज में कल से थोड़ी बेहतर रिस्पांस और बेहतर ऑक्यूपेंसी मिली है। तो दोस्तों जिस तरह से सुबह वाले इस फिल्म को स्टार्ट्स मिला है उस हिसाब से देखे जाए तो bell bottom फिल्म अपने तीसरे दिन ऑल इंडिया नेट या नेट कलेक्शन ये फिल्म फिर से साढ़े तीन सौ करोड़ कर रही है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे bell bottom फिल्म शुरुआती तीन दिनों में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन होना है वो हो जाएगा लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए। वहीं बात करें ग्रोस कलेक्शन की तो इस फिल्म का तीन दिनों में इंडिया ग्रोस कलेक्शन लगभग सोलह करोड़ रुपए हो रहा है। बात करें ओवरसीज कलेक्शन की यानी कि इंडिया के बाहर वाले कलेक्शन की, तो Bell Bottom फिल्म अभी ओवरसीज मार्केट से टोटल ग्रॉस कलेक्शन कर चुकी लगभग साढ़े पाँच करोड़ रुपए। इसी के साथ दोस्तों bell bottom film world wide total gross collection होता है शुरुआती तीन दिनों में वो हो चुका है सत्रह करोड़ पचास लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, Bell Bottom फिल्म का शुरुआती तीन दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन ग्यारह करोड़ पचास लाख रुपए, वहीं इंडिया का ग्रॉस कलेक्शन सोलह करोड़ रुपए, वहीं वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन सत्रह करोड़ पचास लाख रुपए। तो दोस्तों इस फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों में बढ़िया कमाई कर ली है, लेकिन कल है संडे, तो पूरी उम्मीद है कल संडे हो और Bell Bottom फिल्म का ऑक्यूपेंसी ना बढ़े, ऐसा हो ही नहीं सकता। और उसमें भी कल रक्षाबंधन है, तो फिल्म का कलेक्शन में एक बड़ी चढ़ाव देखने को मिलेगी और ये फिल्म कल भी शानदार कमाई करेगी। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है Bell Bottom फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो कहाँ तक जा सकता है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं।